बीच मैदान पर ही जसप्रित बुमराह को आया गुस्सा, किया कुछ ऐसा सब देख चौंक गए। मैदान पर सब देखते रह गए। भारत और इंग्लैंड के बीच हैदराबाद टेस्ट मैच खेला जा रहा है। इस मैच में भारत के कप्तान रोहित शर्मा से बड़ी गलती हो गई है। रोहित शर्मा को भारत के तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह की बात नहीं मानना भारी पड़ा है। बुमराह के बार बार बोलने के बाद भी रोहित शर्मा ने बुमराह की एक नहीं सुनी। इसका खामियाजा पूरी टीम को भुगतना पड़ा है। यह खामियाजा अधिक बड़ा हो सकता था, लेकिन बुमराह ने अपनी अगली ही ओवर में गलती सुधार ली। चलिए आपको बताते हैं रोहित शर्मा से क्या गलती हुई है। इंग्लैंड की टीम अपनी दूसरी इनिंग में बल्लेबाजी कर रही है। भारत ने अपनी पहली पारी में बल्लेबाजी करते हुए 10 विकेट के नुकसान पर 436 रन बना दिया है। भारत को विकेट की सख्त जरूरत थी। इंग्लैंड के खिलाड़ियों की मैदान पर नजर जमती जा रही थी। इस कड़ी में जसप्रीत बुमराह सत्रहवें ओवर में गेंदबाजी के लिए आए और बेन डकेट को मुश्किल गेंद डाली। गेंद बल्लेबाज के पैड पर जा लगी और बुमराह ने जोरदार अपील की, लेकिन फिर भी अंपायर ने आउट नहीं दिया। बुमराह ने रोहित शर्मा से रिव्यू की मांग करने को कहा, लेकिन रोहित ने कीपिंग कर रहे श्रीकर भरत से बात की और रिव्यू लेने से मना कर दिया। बुमराह के कई बार बोलने के बाद भी रोहित ने अंपायर से रिव्यू की मांग नहीं की। बाद में जब देखा गया तो बेन डकेट साफ आउट थे। गेंद विकेट को छू रही थी। इस तरह रोहित शर्मा ने बुमराह की बात नहीं मानकर गलती कर दी। अगर रोहित ने बुमराह के कहने पर रिव्यू ले लिया होता तो डकेट पहले ही आउट हो सकते थे। हालाँकि बुमराह ने बाद में अपनी गलती सुधारी और 19वें ओवर में डकेट को सीधा बोल्ड कर दिया। बुमराह ने 19वें ओवर की पांचवीं गेंद पर डकेट का डंडा उखाड़ दिया और खिलाड़ी को सैंतालीस रनों के निजी स्कोर पर आउट होना पड़ा।